आने नी मिधायक हमार प्रिये दाद श्री के दार कश्यक्ची हमन मलखम के राष्टी के लाड़ी हावत जे में हमन अभी तक के फान सले भी जादा पदक जीते हावत लेकिन हमन अभी तक के कोई पिसरकारी से धने मिदी सावत हमन बार बार लटर लिखा थावन निको अर भी पिछले दिनों देश दुनिया में चत्तिजगर का और अबुजमार का नाम रौसन करके लोटे मलखम के खेल्यारियों का एक सोसल मीडिया पे वारल वीडियो धूम मचा रहा है इस वीडियो में बच्चेओं के दौरा पिसानिय मंत्री के दारकस्यप से अपिल की गई है कि वे उनकी फर्याद को सुने खुले आस्मान के नीचे बच्चेयां के प्रैक्टिस करती है और जिसमें बारिस के वज़े से उन्हें बहुत दिक्कत हो रहा है आज हम आपको बता दें कि ये जो मलखंब के जो बच्चे हैं अब अमरीका गॉट टैलेंट में भी जाने के तयारी कर रहे हैं ये जो आप मेरे पीछे देख सकते हैं ये उनका प्रैक्टिस का जगा है बारिस की वज़ा से ये पूरे देखि काले पड़ चुके हैं दरान आ चुका है बादिवासी बच्चे हैं अब उज्मारिया बच्चे हैं वो इस पर प्रैक्टिस करते हैं और अपने जीवन को समाने का सपना संजवी हैं आए आज हम इस पर ग्रहन भी चर्चा करते हैं और इनकी कोज से बात करते हैं कि बच्चों को लेकर प्रैक्टिस में क्या समस्या आ रही है और होस्टल की क्या सुविधा है और इनकी मांग क्या है चतिसगर तक में स्वागत है मनुझें बच्चों के वीडियो वारल हो रहा है उसमें उन्होंने कहा है कि सुविधाए की कमी है क्या है नसला देखा जाए तो हमारे यहां के बच्चे कापी दूर तक गहे हैं और आप आप जो हमने सोचा था कि आपने चतिसगर नराइनपूर पूरे विश्व लेवल तक ले जाएंगे कहीं नहीं हम लोग उसमें सच्चम भी हुए मगर कहीं नहीं कहीं छोटा सा हमें चीजों का मैसूस होता है कि हम भी और भी अच्छे करें और भी अपने नराइनपूर चतिसगर का नाम और रोशन करें उसके लिए सबसे जो महत्त इस को प्राक्रिस नहीं हो सकता है है लगवलें पंचीश तीस यहां मलखा में सारे मलखां कहीं नहीं पट गया है और हमारे पास समय बहुत कमें यह अमेरिका गूदे गोड़ टैलेंट में जहाँ पर बिश्वकर आता है जहां पर चैलेंज उनके साथ fight करना इतना असान नहीं है तो हमारे सासन से और मंत्री जी से निवेद अंधायर रिक्वेस्ट है अभी भी हम लोग रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि हमें यहां पर एक haul बना दिया जाए एक बड़ा haul बना दिया जाये ताकि हमारे यहां पर बच्चे जो है अच्छे से प्रैक्टिस कर पाए और हमारे यहां पर किसी परकर के फंड की बेवस्ता नहीं है एक फंड कभी बेवस्ता हो जाए तो हम लोग बच्चों को अच्छे सखिला पाएंगे आज 5-5-7 साल हो गया मैं कैसे भी करके सिस्टम को वह वहासों चक्वार रहा हो आज सच बोलो तो हम ठोड़ा बहुत लचार है हम एक शिश्टम में बंधे होने कारण में हम लोग बार-बार कहीं पे जाते नहीं है यह bu तो हम लोग रिक्वेश्ट करेंगे आप लोग के नरायन पूर्वासियों से भी मैं रिक्वेश्ट करूँ आप पुरह पुरह बस्तर के और यहां के बच्चों में टैलेंट की कुई भी कमी नहीं है थोड़ा से जोदी हम लोग इसको गौर से करें तो काफी दूर तक हमारे बच्चे जा सकते हैं जैसे हम लोग ऑलम्पीक के और एसी आ और बड़े गिमों की सपना तो देखते हैं मगर ऐसे सपना नहीं देख सकते हैं इसके लिए हमें कहीं ना कहीं सबको खुल के आना पड़ेगा और सपोर्ट देना पड़ेगा पूछना पड़ेगा कि क्या चिजी हैं और अच्छे से आना पड़ेगा क्योंकि यहां पर जो भी आदिवासी बच्चे या बूज्माड के उसमें टैलेंट के कोई कंभी नहीं है और सहर के भी बहुत सारे बच्चे हैं इसलिए हम लोगों का मांग था कि यहां पर हो यहां पर बने ताकि आसपास के जो लोग है यहां पर आए बच्चे आए हर जाती समगत आए कि बच्चे आए प्रैक्टिस करें खेले और अच्छा स्थमृ के हवाले में पूरे आपने टीम को देने के लिए तयार हो ने चाहता हो मैं उनके प्वारा निको और एक अपिल किया गया था वह चाहते हैं कि उनसे भी यहां से उनसे भी मदद मिले क्या पत्रचार हुआ था लेटर तो मैंने दो-दो-तिन-तिन बार दिया अब भी विलाई को भी उनके तरफ से अवश्राशन भी दिया गया था यहां पर एक दो बार आए भी थे कि हम लोग करेंगे मगर करेंगे आज दो-तिन साल हो गया अब नहीं तो सब्सक्राइब से बाहर चला जाएगा इसलिए हमने भिलाई को भी बोला निकों को भी बोला कि आपके उनका सीसर पंड वहां से हेल्प आए मगर अभी तक कोई भी नहीं आ पाया हो से कि मैं सही तरीके से पत्रचार नहीं कर पाया हूँगा अच्छा मुझे याद है एक सम दिवह को मिल रहा है या कितने बच्चे हैं हमारे पास अभी तक को बेवस्ता कर नहीं नहीं हमने कहीं से मिला थो हम दूबार 1 लुपार हिंट कि मगर मजबूरी है और मुझे इस टीम को उस लेबल तक ले जाना था तो मैंने इस टीम को जगह तक खिचा और लेके गया जितना देरी कर रहे हैं शारे बच्चे खतम हो रहे हैं जितना जल्दी करेंगे उतना ज्यादा नहीं तो कोई फाइदा नहीं है यह तो मनोच परशाद इनका कहना है कि समय पर मदद नहीं मिलेगी तो मलखम के खिलाडियों का उससाः फीका पढ़ सकता है बच्चों में सरकार वो दिशा दे रहे हैं बौजूद इसके संसाधन की कमी बने वही है सरकार